हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आइए आज के इस वीडियो में C T E T U P T E T से संबंधित मनोविज्ञान विषय के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखते हैं और इस वीडियो के क्रम में हमारा पहला प्रश्न देखिए। हमारा पहला प्रश्न
प्रश्न देखेंगे। हमारा पहला प्रश्न है, शिक्षा के क्षेत्र में आप उपयुक्त एवं योग्य व्यक्तियों को किस प्रकार प्रेरित करेंगे? विकल्प है उन्हें उपयुक्त पद देकर, अच्छा वेतन के द्वारा, शोध प्रोत्साहन एवं पुरस्कार देकर, प्रशंसा दो देकर के। तो इसका सही उत्तर है शोध प्रोत्साहन एवं पुरस्कार देकर के। अगला प्रश्न हमारा है, वर्तमान में किस प्रकार की शिक्षा छात्रों एवं समाज के लिए लाभप्रद है? विकल्प है रोजगार परक व्यावसायिक शिक्षा, विशेषज्ञता प्रदान करने वाली शिक्षा, प्रौद्योगिकी का ज्ञान देने वाली शिक्षा, नैतिक मूल्यों को उजागर करने वाली धार्मिक शिक्षा। तो इसका सही उत्तर है रोजगार परक एवं व्यावसायिक शिक्षा। अगला प्रश्न है, बच्चों में नए मौलिक चिंतन की शक्ति, तो इसका विकल्प देख लीजिएगा, विकसित की जा सकती है, स्वाध्ययन से बढ़ती है, जन्मजात होती है, और अंतिम विकल्प है ए और बी दोनों, अर्थात विकसित की जा सकती है और स्वाध्ययन से बढ़ती भी है। तो इसका सही उत्तर है ए और बी दोनों। हमारा अगला प्रश्न है, आपके विचार में चिंतन शक्ति विकसित करने का क्या उपाय है? विकल्प है छात्रों को समस्या समाधान विधि से पढ़ाया जाए। अगला विकल्प है छात्रों में स्व अध्ययन की आदत का विकास किया जाए। तीसरा विकल्प है छात्रों की खोज एवं ब्रेन स्टॉर्मिंग विधि से पढ़ाया जाए। और चौथा विकल्प है उपरोक्त सभी। तो इसका सही उत्तर है उपरोक्त सभी। अगला प्रश्न है, एक शिक्षक के रूप में आप किस भावना को बढ़ाने में मदद करेंगे? विकल्प है भेदभाव की भावना को, ईर्ष्या की भावना को, एक दूसरे की मदद करने की भावना को, और अंतिम विकल्प है जाति धर्म के नाम पर भेदभाव नहीं हो। तो इसका सही उत्तर है जाति धर्म के नाम पर कोई भेदभाव नहीं हो।
अगला प्रश्न है, आप देश की शिक्षा बदलने में किसकी भूमिका महत्वपूर्ण मानते हैं? विकल्प है उच्च विद्यालयों में के शिक्षक की, शिक्षक केवल पढ़ा सकता है। अगला विकल्प है शिक्षक तो केवल छात्रों की दिशा बदल सकता है। और अंतिम विकल्प है शिक्षकों के रचनात्मक कार्यों की। तो इसका सही उत्तर है शिक्षकों के रचनात्मक कार्य की। हमारा अगला प्रश्न है, हमारी शिक्षा प्रणाली तथा उसके गिरे गिरते स्तर को में सुधार न होने का कारण है। प्रश्न एक बार फिर से सुन लीजिएगा। हमारी शिक्षा प्रणाली में तथा उसके गिरते स्तर में सुधार न होने का कारण है। विकल्प है शिक्षा के प्रति सरकारी तंत्र की उदासीनता, जवाबदेही की भावना का अभाव। तीसरा विकल्प है योग्य अध्यापकों का चयन न होना। और चौथा विकल्प है उपरोक्त सभी। तो इसका सही उत्तर है उपरोक्त सभी। अगला प्रश्न है, शिशु शिक्षा के संबंध में आपकी राय है। विकल्प है <clears throat> शिशु शिक्षा छात्रावास में उत्तम होगी, शिशु शिक्षा की जिम्मेदारी माँ के ऊपर होनी चाहिए। तीसरा विकल्प है स्त्रियां ही शिशुओं की अच्छी शिक्षक हो सकती हैं। और चौथा विकल्प है इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है शिशु शिक्षा की जिम्मेदारी माँ के ऊपर होनी चाहिए। हमारा अगला प्रश्न है, आपके अनुसार प्रभावी संप्रेषण संभव हो सकता है। विकल्प है अपने विस्तृत ज्ञान से, जोर से बोलकर, श्रोता के स्तर को जानकर, आपके उचित शब्द प्रयोग से। तो इसका सही उत्तर है श्रोता के स्तर को जानकर। हमारा अगला प्रश्न है, छात्रों में श्रम के महत्व का के विकास हेतु क्या क्या होना चाहिए? तो इसका विकल्प है शिक्षक को स्वयं श्रम करना चाहिए, छात्रों को श्रमजीवी छात्रों को श्रमजीवी लोगों के उदाहरण देने चाहिए, छात्रों को समय समय पर श्रम करने का अवसर देना चाहिए। और अंतिम विकल्प है इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है छात्रों को समय समय पर श्रम करने का अवसर देना चाहिए।
अगला प्रश्न है, शिक्षा के क्षेत्र में फ्रोबेल का सबसे महत्वपूर्ण योगदान था। विकल्प है पब्लिक स्कूल, शिक्षा की प्रोजेक्ट विधि, विकलांगों की शिक्षा और अंतिम विकल्प है किंडरगार्टन। तो इसका सही उत्तर है किंडरगार्टन। अगला प्रश्न है, किस विद्वान ने सीखने के पाँच चरण बताए थे? विकल्प है फ्रोबेल, प्लेटो, हर्बर्ट, किमेनियस। तो इसका सही उत्तर है हर्बर्ट। अगला प्रश्न हमारा है, आप अपने बच्चे का प्रवेशी ऐसे, एक बार फिर से सुन लीजिएगा, आप अपने बच्चे का प्रवेश ऐसी संस्था में करने का प्रयत्न करेंगी जिसमें विकल्प है कठोर अनुशासन हो, छात्र के चतुर्मुखी विकास का, छात्र के चतुर्मुखी विकास पर ध्यान दिया जाता हो, नकल करके पास होने की सुविधा हो और अंतिम विकल्प है समृद्ध व्यक्तियों के बच्चों, बच्चे पढ़ते हों। तो इसका सही उत्तर है छात्र के चतुर्मुखी विकास पर ध्यान दिया जाता हो। अगला प्रश्न है, छात्रों में आपराधिक प्रवृत्ति युवा अपराधिता का मुख्य कारण है। विकल्प है कुसमायोजन, मानसिक मंदता, आवश्यकताओं की पूर्ति न होना, उपरोक्त सभी। तो इसका सही उत्तर है उपरोक्त सभी। हमारा अगला प्रश्न है, स्कूल अनुशासन के संबंध में निम्न में कौन सा कथन सही है? विकल्प है अनुशासन शिक्षण अधिगम प्रिया, अनुशासन शिक्षण अधिगम प्रक्रिया का एक अंग है। दूसरा विकल्प है अनुशासन स्थापित करने के लिए छात्रों को सदैव दंड देना चाहिए। तीसरा विकल्प है अनुशासन का उद्देश्य छात्रों को दंड देना नहीं होता, बल्कि एक सुधारात्मक प्रयास है। और अंतिम विकल्प है उपरोक्त सभी। तो इसका सही उत्तर है अनुशासन का उद्देश्य छात्रों को दंड देना नहीं होता, बल्कि यह सुधारात्मक प्रक्रिया है। तो दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही। हमसे जुड़ने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।